दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Eunice de souza की एक फेमस पोएम बेक्वेस्ट। ये बेक्वेस्ट का मतलब होता है हिंदी में वसीयत लिखना, अपनी वसीयत लिखना। लेकिन यहाँ पर इस पोएम में ये बेक्वेस्ट वर्ड का मतलब है किसी दूसरे के लिए या दूसरों के लिए कोई चीज सेक्रीफाइस कर देना, सेक्रीफाइस करना। जैसे जीसस क्राइस्ट ने सेक्रीफाइस किया था खुद को ह्यूमैनिटी के लिए, उस तरह से हम लोग शुरू करते हैं पोएम, समझ में आ जाएगी। इन एवरी कैथोलिक होम, हर कैथोलिक घर में, जो भी कैथोलिक धर्म को फॉलो करता है उसके घर में there is a picture of Christ, एक क्राइस्ट की पिक्चर मिलेगी हर कैथोलिक घर में, holding his bleeding heart in his hand. और आप देखोगे उस पिक्चर के अंदर क्राइस्ट ने अपना खून से सना हुआ दिल अपने हाथ में पकड़ा हुआ है, यानी उनकी छाती में से खून निकल रहा होता है और उनका हाथ उनकी छाती पर होता है। आगे Eunice de souza बोलती है, आई यूज टू थिंक अ, यहां पर अजीब सा लग रहा है उनको, इसलिए यू जी एच अ वर्ड का यूज किया। मैं सोचा करती थी कि ये क्या है। यहाँ पे Eunice de souza बिल्कुल भी घबराती नहीं है, शर्माती नहीं है अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए। वो बोलती हैं, the only person with whom I have not exchanged confidences is my hair dresser. सिर्फ एक हेयर ड्रेसर ही है जिसके सामने मेरा जो हेयर ड्रेसर है, जो मेरे बालों को ठीक करता है, उसके सामने ही मैंने अपने कॉन्फिडेंसेस को शेयर नहीं किया, बाकी मैं घबराती नहीं हूँ किसी से शेयर करने में। वो ही एक अकेला इंसान है जिससे मैंने कभी ये बातें शेयर नहीं की। आगे वो बोलती हैं, सम रिकमेंड स्टर्न स्टैंडर्ड्स। उनके कहने का मतलब ये है कि हमें स्टर्न स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना चाहिए। कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि हमें जो सोसाइटी ने रूल्स बना रखे हैं स्टर्न स्टैंडर्ड्स, उनको फॉलो करना चाहिए। अदर्स से फ्लॉट अलोंग, जबकि कुछ लोग कहते हैं कि बहाव के साथ बहते चले जाओ, जैसा अब तक चलता आया है उसको एक्सेप्ट कर लो। अब यहाँ पे क्राइस्ट के लिए बोलती है, ही सेज, क्राइस्ट कहते हैं take it as it comes, कि जिंदगी में जो कुछ भी आ रहा है उसको खुले हाथ से एक्सेप्ट करो। Meaning of course as he hands it out, जैसे क्राइस्ट ने खुद ने किया था वैसे ही हमको रिकमेंड करते हैं कि हमें भी जो कुछ मिल रहा है वैसे कि वैसे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, कोई सवाल जवाब नहीं करने चाहिए। तो अगर Eunice de souza ऐसे बोलती हैं तो सोसाइटी के लिए वो एक वाइस वुमेन नहीं रहेगी, इसलिए वो बोलती है I wish I could be a wise woman. मैं सोचती हूँ कभी-कभी काश मैं भी एक वाइस वुमेन होती। वाइस वुमेन समझदार औरत, स्माइलिंग एंडलेसली, जो हमेशा हंसती रहती है खीखी करके। वैक्यूअसली, वैक्यूअसली का मतलब होता है जो बेमतलब में जो लोग हंसते हैं ना बिना किसी इमोशंस के, मतलब अगर उन्हें हंसी आ भी नहीं रही हो लेकिन वो बेमतलब में हंसते रहते हैं, वैसे लाइक अ प्लास्टिक फ्लावर, किसी प्लास्टिक के फूल की तरह। प्लास्टिक का फूल कभी मुरझाता नहीं है ना, उस तरह से मुंह पे हमेशा हंसी बिखेरे रहो, तभी तुम एक वाइस वुमेन कहलाओगी।
सेइंग चाइल्ड, अपने बच्चों को, अपनी बेटियों को सिखा रही होती, कह रही होती, लर्न फ्रॉम मी, कि मुझसे सीखो कि कैसे एक वाइज वुमन बना जाता है। It's time to perform an act of charity to myself. अब टाइम आ चुका है कि मैं अपने लिए कुछ करूं, ऐसा कुछ करूं, चैरिटी करूं जिससे मैं खुद को बेहतर दिखा सकूं। बिक्विथ द हार्ट, यहाँ पे बिक्विथ वर्ड का मतलब है दान कर देना, कि मैं अपने हार्ट को, अपने दिल को दान कर दूं, लाइक अ स्पेयर किडनी। जैसे एक किडनी को दान कर देते हैं लोग, वैसे ही मैं अपने हार्ट को दान कर दूं कि मैं अपने दिल को ही नहीं, अपने इमोशंस को, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को दान कर दूं, प्रेफरेबली टू एन एनिमी, अपने दुश्मन को। Poem feminist point of view से लिखी हुई है, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।